लेकिन इसे स्टार्ट करने से पहले मैं हूँ आडजी सिंग और यह अपना चैनल क्लब आई सस्प्रेंट हम लोगों एक बनियर का प्रोग्राम लांच किया जो टूटली फ्री अप कॉस्ट है इसमें लोग टार्गेट करेंगे प्रिलिम्स 2021 और 2022 को अगर आप लोग इस प्र आठी है वह एक लास किये जिसका नाम है संसादन इभर विकास अब देखिए यहां पर मिर्दा कि निम्निकरण की बात की कि ओपर हम लोगों ने निवनी करणि देखा था तो आपको यह अब बूग करने अब देखिए मैं आपको यहां पर आपर निम्निकरण का मतलब होता जो भी प्रोसेस होता है उसी प्रोसेस को नियूणी करण कहते हैं तो नियूणी करण क्या है अगर हम नियूणी करण को कम करना चाहते हैं और इसको कम करने के लिए जो भी प्रोसेस हम अपनाते हैं उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं नियूणी करण कहते हैं अब दो बढ़ आते ही, एक होता है सररक्षण और एक होता है परीरक्षण, ओके क्या होता है, एक होता है परीरक्षण होता है और एक होता है सररक्षण, आपको बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना है, इसलिए दोस्तों आपको NCRT पढ़ने के बाद ये वीडियो देखना जरूरी है जिससे मैं आपका सारा कॉंसेप्ट किलियर करता हूँ क्यूंकि बहुत सी चीजे ऐसी होती है जो आपको NCRT में देखने को नहीं मिलेगी जो आप NCRT से नहीं समझ सकते अब परी रक्षण का मतलब होता है परी रक्षण का मतलब होता है यानकि कोई भी घटना होने से पहले हम उसको दोस्तो सररक्षड कर लें जैसे एकसिडेंट ना हो इसलिए हम ह Warum पहने हैं यानी कि पहले से हम सरक्षड करके चल ले है लेकिन सररक्षड का मतलब होता है दोस्तों अब देखिए वो चीज है वो घटने लगी है जब वो घटने लगी है तब हम उसके बारे में सोचते हैं उसके लिए काम करते हैं तो सररक्षण और परी रक्षण में इतना ही अंतर होता है यह जो परी रक्षण होता है वो पहले से ही अगर हम कोई उपाय करके रक् लोगों को बाहर लिकानने का कैम्प लगाती हैं जैसे लोगों के लिए अलग से आबास देती है खाना को कि खानी के शुबदा होती है बहुत है इन दोनों में बेसिक डिफ्रेंस है आपको पता होना चाहिए बहुत वरना आप लोग कुछ तो ह 오늘 गलत कर देंगे अब देखे इसमें बात की गई है कि निमनी गरण के बारे में तो निमनी गरण है दोस्तों यहां पर देखिए फॉस्ट फाइल लाएन यह बहुत इंपोर्डेंट है कि मिर्दा अपरदन और छीड़ता मिर्दा संसादन के दो फिर्मों खत्रे हैं यान कि यह जो अपरदन है और मिर्दा की जो छीड़ता है दोस्तों यह दो सबसे बड़े खत्रे हैं इन दोनों का मतलब क्या है अपरदन का मतलब है जो मिर्दा है वो तूटे फूटे और एक जगेसे दूसी जगे चली जाये ओके तो इसी के लिए अपर्दन कहते हैं और दूसरा है दोस्तों चीड़ता चीड़ता का मतलब है कि इसकी जो जो भी और बड़ता है इसकी गुड़बता में कमी आना ओके यार कि मिर्दा प्रिदूसित हो रही है तो आप दूसी तरह से आप ऐसे समझ सकते हैं कि मिर्दा प्रिदूसित हो रही है कब होगी जब म grateful दीए जह जादा ज्यादा जल का सब्सक्राइब करों कि र्वर्बर इस तो इस होता है और जो मtraka का judgment दीए और प्रकती दोनों तो कारकों की वज़े से हो सकता है, और पिलकरती भी जो मिर्दा है उसका निमनी गरण करसी है, अब देखे इसमें बहुत सारी कारण बताएगे हैं, जैसे बनू का कड़जाना, अतिचारण, अतिचारण का मतलब है किसी भूमी पर बहुत जादा जानवर जाकर के चरते हैं, तो उनके पैरों के तोर जो मिट्ती होती है, वो अ संगठी हो जाती है, तो जिससे क्या होता है अगर हापजयाती है यो मिर्दा की और लावने कारण भी जडने कारण हो जाती है तो यह साब है जिन तो इन से हम कैसे सरा रखषर कर सकते इन सारी चिजों से वही इसमें से बताए के तो कि क्या example के थूरू आपको समझाता हूँ जैसे माल लिजिय हम लोग पेड़ लगाते हैं तो वो किसी पट्टी में लगाते हैं इस तरह से lining में हम पेड़ लगाती है लेकिन बीच में तो ऐसी जगे छूट जाती है जहाँ पर कोई भी पेड़ पौधा नहीं होता है तो क्या होता है जो यह रीजन होता है खाली जगे होती है यहाँ से बास्पिकरण की प्रिक्रियाद जादा होती है क्योंकि यहाँ पर पेड़ पौधे नहीं होते है इससे जो नमी होती है वो जा सकती है एड्मोस्पियर में तो जो भूमी की नमी है वो कम हो जाएगी न और दूसरे क्या हो सकता है अगर यहां पर बायू चलती है तो यहां से मिट्टी उड़ती रहेगी अगर बारिस होगी तो यहां की जो मिट्टी होगी वो जाकर के बहगर के दूसरी जगे चले तो इस को मल्च बनाना कहते हैं और इस سे बहुत सारे फाइदे भी होते हैं जैसे की आपको जादा सचाही नहीं करने पड़ेगी क्योंकि नमी बनी रहे गी और आपका जो-बी जैसे-क अगर आपने कोई भी और बासी उर्बक पदाथ डाले हैं तो बारी सके समय में बह करके जादा नहीं जाएंगे अब देखे हम लोग अगली देखते हैं अब देखे बेदिका फार्म इसमें बताएगे बेदिका फार्म के बारे में बताएगे कि बेदिका फार्म क्या होता है बेदिका के द्वारा जो किर्सी की जाती है वो पहाड़ी चेत्रों पर तो बेदीका के का मतलब है Jayासे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हैरे न पर बारिस होगी तो पानी एक दम डारिक्ट नीचा आजाएगा तो यह लोग क्या करते हैं बेदीका बना लेते है जैसे कि पहाड का ढाल इस तरफ से क्या करेंगे लोग इस के जो इस तरफ से लेकिन इस तरह से ए ब्लॉक इस लगे हुए हैं तो पानी क्या होगा इन्हें हर सगे बराबर मातरा में मिल पाएगा तो एक क्या होगा कम से कम एह रिसोर्स का यूज़ करके अधिक से अधिक उत्पाधन कर सकते हैं और नमबर दो इन लोगों के लिए भी आसानी भी होती है और साथ में बारिस के समय जो मिट्टी होता है उसका कटान भी कम होता है तो इसलिए बेदिका फार्मिंग की जाती है जहां पर तीब्र पड़ेगा कि यह कहां पर कि जाती है जिससे क्या होता है हम ढाल वाला जो चैतर होता है उसी भी सपाट बना लेते हैं कि छोटे-छोटे लिएर्स में बना लीते हैं चोटे-छोटे भागों में स्टेप-बैस्टेप क्लियर हो जाएंगे आपके आपने सीडी देखी होगी पर चबहीं कि बाइवा फॉर्बलम स्टाव्पल इस तरह उसमें बना देते हैं tis तरह तो यह समतल हो जाता है आप देखेंग्र बैलों ना दोस्तों इसी समतल भाग पर हम लोग प्यारह रखकर आराम हम से उपर चड़ जाते हैं तो ये समझी थोड़े बड़े हैं और रोलू Trustees कर लें तो इसी को भीन का पर भार्मिंग कहते हैं के दो भी willी हπα़ेकर तो पानी ठैर के जाता है क्योंकि उन्हें इस तरह की नालिया नहीं बनती है अगर हम ढाल के अनरूब जुताई कर दिंगे तो पानी के लिए एक पानी पे---- बनती हो काम करेगा जिससे उसी को समुच्छμ रते है की अब इसके नीचे रिखा है आप रख्षक में अगला क्या होती है, ए कहा देखने को मिलेगा, यानि कि आपको क्या समझ में आया है. जो फ्रस्ट बाल आए, फर्स्ट बाल ächst biodi का farming यो यो जो डहां रख्षक में युझा है युझा को नायहीं. इनका यूज हम लोग दोस्तो सुस्क सेतर होते हैं जहां पर बायू तेजी से चलती है हम उन जगह करते हैं जैसे कि जो रेगिस्तान होते हैं या फिर जो सुस्क प्रदेश होते हैं बहां पर हम इस तरह के जो पेड़ होते हैं वो लगाते हैं जैसे कि माल लीजिये मैं यहां पर बहुत सारे पेड लगा देंगे तो यह बायू है यह पीड क्या करेंगे अबरोदक का काम करेंगे जब अबरोदक का काम करेंगे तो नंबर एक बायू की को कम कर देंगे क्या करेंगे बायू की गती को कम कर देंगे और जो सतय पर बायू का बेग होगा वो बहुत कम हो जाएगा सतह पर बाईू का बेग होगा, वो बहुत ही दे जानप साध ही, और दूसरा क्या होगा साथ में जब पबन होगी, जब इन पेडों से टकराएगी, एक जम्पोतों को करने के दा करें, वो इन पेड़ों से टकराने के बाद यहां पर यह डिपोजिट कर देगी तो नमबर एक तो हुआ यह अपरदन को रोग भी रही है और दूसरा मिर्दा का जो सर्रक्षड कहीं से कहते हैं निम्निकरन हो चुका है उसका भी सर्रक्षड कर रही है उनको भी ला करके मिर्दा को रोख लेती हैं और एक जगे पर डिपोजिट कर देती हैं अब देखिए समुच रेखिए रोधिकाएं होती हैं जैसे समुच रेखिए जो जुताई होती हैं अभी हम लोगों ने देखी थी तो रोधिका का मतलब है कि हम जैसे की इधर से पानी क से बना सकते हैं घास के बना सकते हैं मिर्दा का बना सकते हैं अब इस तरह से हम बैरियर बना देंगे तो क्या होगा दूस्तों यहां पर जो जल होगा वो हलके हलके जाएगा कैसे जाएगा हलके हलके जाएगा और नमबर दू हम इन जगे पर पानी का भी स्टोरेज कर सकते हैं जिससे हम इसका बाद में यूज कर सकते हैं तो समुच रिखी के मतलब है कि हम इस तरह से barrier बना देंगे और जुताई का मतलब है हम इस समुच रिखा किस अनुरूप जुताई करेंगे तो उसे समुच रिखी जुताई कर देंगे जुताई कह देंगे लेकिन हम समुच रिखा ऐसे बना देंगे barriers बना देंगे तो उसे समुच रिखाएं या समुच रोद दिखाएं बोल देंगे अब देखे यहां पर बताएगा जैसे कि एक हमने टब में हमने ऐसी मिर्दा लिए जिसमें बनसपती नहीं है यानि कि पीड़ पौते नहीं है अब दूसरा हमने टब लिया जिसमें हमने पीड़ पौते यानि कि कुछ बीच डाल दिये और उसमें कुछ गास जमाई तो हमने दोनों में पानी डाला ये देखिए इसमें हमने पानी डाला और इसमें पानी डाला जब हम इसमें पानी डाला तो अधिक मात्रा में मिर्दा है वो इस मग में आ गई लेकिन जिसमें हमारी बनस्पती धी जिस मिर्दा में उसमें बहुत ही कम मात्रा में मिर्दा है व बात बना देते हैं और उससे हम क्या होता है दोस्तों जो बर्सा होती है या जल होता है उसका हम सर्रक्षड कर लेता है और उसका हम यूज बाद में भी उसका यूज कर सकते हैं अब चट्टानों का बाद हम किन जगे पर बना सकते हैं जो उची उची जगे होती है उनी जगे मैं कलांतर तो कातारे होती हैं या मैं आपको दूसरे लैंग्यूज में समझाऊं तो इस तरह ऐसे कि मैंने यहां पर एक जो रेड कलर से दिखाया माली यहां पर एक फसल लगी हुई एक फसल माली यहां पर जो फसल लगे हुए है वो गन्ना है ओके अब बीस में हमने इसमें और धिर सारी दूसरे पौद लगा दिये जैसे कि मिड्स लगा दिया यह फिर आलू लगा दिया कुछ भी लगा दिया तो इससे क्या होगा जब बरसा होगी तब वो इस नालियों से गुजरीगी तब क्या होगा उसका अपरदन कम होगा यानि कि उसका सर्रक्षड भी होगा और हम उसका अधिक यूटिलाइज भी कर पाएंगे तो इसी के लिए बीस की फसल लगाना कहते हैं हम अलग अलग समय के साथ अलग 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 फसले उगा सकते हैं एक साथ ओकि अप देखिए इसमें जल के बारे में बताए गया है अब देखिए यहां से मैं आपको अपना जो डाइग्राम है जो मैंने सिनॉपसिस बनाए है उसके थुरू आपको समझाता हूं जिससे आपको सारी चीजे बहुत अच्छे से कबर हो जाएंगे और हम जल्दी से जल्दी जो एंस करेंगे जब compare कर पाएंगे तो बहुत अच्छे से आप answer को दे पाएंगे और आपका जो confusion होगा वह कम से कम होगा और ज्यादा ज्यादा आप output दे पाएंगे और साथ में क्या होगा दोस्तों आप क्यों कि रिवीजन भी कर पाएंगे मतलों बहुत जल्दी इसका revision कर करेंगे और देखिए आपका खुद का notes होगा जब आपको खुद का notes होगा तो आपको लगेगा हां यार यह तो मैंने पढ़ा है इसको एक बार समझ लेता हूं तो इस तरह से आप देखिए अब देखिए इसमें माल्च है अब माल्च के बारे में मैंने लिखा है उसको के केबल की पॉइंट उसमें लिखे हैं बेदी का फार्मिंग है तो उसमें क्या लिख लिए केबल की पॉइंट जैसे की तीब डाल पर बेदी का फार्मिंग की जाती है और यह क्यों की जाती है जिससे मिर्दा का परदन कम हो सके होगे समुझ रिखे जुता ही है यह भी देखे क्या करती है यह प्राकरतिक अबरूत का काम करती है क्योंकि जब बारिस होती है तो उससे मिट्टी की रक्च्छक करती है और इसी तरह dwemarku मेगलाईं होती है वो व्रक्चों की कतारे होती है तो मैंने तरह प्रिद्ध में हम इनका ज्यादा यूज करते हैं तो टटवरती प्रदिस होते हैं या फिर सुस्क प्रदिस होते हैं अब देखे इनको पढ़ेंगे तो आपकी अब्जेक्टि कुस्तन गलत नहीं होंगे और मेंस में जब आपदा प्रबंदन जब टॉपिक आएगा तब इन सबी को जब देंगे तो शन आपने अंथर में दे देगे ञां आ तो लगेगा कि ऐसमें बोहत जीवन की कलपना नहीं कर सकते हैं अगर हम बात करें हमारी पिर्थभी पर जो हमारे पिर्थभी है टूटल उस पर 70% से अधिक भाग पर आपको जल देखने को मिलेगा लेकिन हमारा जो जल है उसमें 97% से भी अधिक है वो लवड़ ये जल है इसका हम यूज नहीं कर सकते हैं यान कि ये खारा पानी है इसमें लवड़ सा जादा होती ह है और लगबक में 2.5% के बराबर इसमें जो जल है वो आपको देखने को मिलेगा अलवड़ ये जल हम इसका यूज कर सकते हैं लेकिन जो फू members 2.5% जो ज़ल है इसका भी हम सब उसने कर सकते है क्योंकि इसका लघभग में जो 2.5% है इसका भी 70% जो है वो आपको देखने दृब्य चित्रों में और फ Professor रख्राइक तो बहांपर राफ की रूप Waar गलत नहीं लगाना है इस 70% मैं किसका बता रहा हूँ इस 2.5% का है ना कि इसका ओके सली हम लोग देखते हैं आप जल आभाहू की समस्या बहुत बड़ी समस्या है इसमें बताएगा है जो जल आभाहू है दोस्तों वो आपको किन पर देखने को मिलेगा अधिकान सो अपरीका की देश है या छेत्र जो USA है और उत्तर पच्वी मेक्सिको आपको देखने को मिलेगा दच्षडी USA देखने को मिलेगा ये छेत्रे है ये जल संकट की जो समस्या है उससे ग्रस्तित है यहाँ पर जल की बहुत जादा कमी है और जल को हम कैसे सर्रक्षित कर सकते है तो जल को हम कैसे सर्रक्षित कर स Snyder शोब वो कर किस-किस में कर सकते हैं debate सब्सक्राइब कर नबर एक उसको बहुत अच्छा 1 concept आपको clear हो जाएगा, तो आप इसका उपयोग कम कैसे कर सकते हैं, आप जल का उपयोग कहा करते हैं, डेली life में करते हैं, तो डेली life में जो आप बाटर का यूज करते हैं, उसको कम कर सकते हैं, अब उसको कम कैसे कर सकते हैं, आप कहीं जल बरबाद हो रहा है, तो उसको का जल का यूज थोड़क काम करें साथ में आप क्या कर सकते हैं जो बाटर इफिसेंट जो उपकरण होते हैं उनका यूज करिए जैसे कि अगर आपके ट्रेडिशनल बॉसिंग मसीन हैं जिसमें पानी का बहुत जादा यूज होता है उसके जगह पर जो जल से जो दक्ष होती हैं जो वाटर इफिसेंट जो मसीने होती हैं उनका यूज कीजिए जिससे वो कम जलबे भी आपके जो कपड़े होंगे बॉस कर देंगे इसी तरह जो भी चीजे होती हैं उनका आप कम से कम यूज करिए कि जो भी ऐसे जो एडवांस टेक्नोलोजी होती है उसका आप iki का बरबाद हो जाता है अब क्या बइचे और और तो क्या होसं के सत्याफिक्र इबभाद हो रहा है तो नीचे आप कुछ भी अड़ा सकते हैं और उस जल का व्यूज अपने यासे फर्स को द्रिया में कपड़ों को त्हुरे में आप कर सकते हैं कि सेवन्टी None आपको jками ल डेली लाइफ में यूच करते हैं इसके लाब हम किर्सी के छेतर में जल का बहुत उपयोग करते हैं अब किर्सी के छेतर में हम जल का उपयोग बहुत करते हैं तो इसका हम सर्रक्षड कैसे कर सकते हैं तो हमें इसके लिए जो बैग्यानिक से चाहिए उधर जाना पड़ेगा तो जो बैग्याननिक तरीके से सुस्चाई होती है न कowing पारंपरिक तरीकые शेचाई होती है उसकी जगेपन हमें बैग्यानिक तरीके से से सिछाई करनी पड़ी जिससे हम जलका सर रख्षड कर सकते हैं जैसे कि हम इस्प्रिंकल से चाई कर सकते हैं अब देखे यहाँ पर मैंने नीचे लिखा भी है अगर आप लोग पार्क में कभी गए होंगे तो वहाँ पर आपने देखा हो एक फुबारा बीच में लगा रहता है और गोल Comics घूमता रहता है जिससे क्या होता है कम पानी में हम अधिक से अधिक जगे में उसका यूज कर पाते हैं अब यह सुचिए एक हमने जैसे टूब बे लगाया पानी ऐसे हमने छोड़ दिया तो वो हर जगे पर पहुंचने के लिए उसे उतना लेबल होना पड़ेगा ना तो पानी का ज्यादा यूज होगा लेकर हम स्प्रिंकल के द्वारा दूर ते के से बहुन हर पिंगे तो कम से काम पानी होगा आदिक से अधिक चितरों में जाकर के पहरदव को मिल जाएगा तो हम सप्रिंकल से चाहिए कर सकते हैं और नंबर दू किए अगर सकते हम डिप से चाहिए कर सकते हैं परवती चित्रों में ज्यादा यूज किया जाता है अब देखें ड्रीप सिचाई का मतलब क्या है माल लिजे यह बहुत सारे पेड़ पौधे हैं अब अगर हमें इने सिचाई करना है ड्रीप के द्वारा तो हम इस पे छोटी-छोटी नली के द्वारा एक दम जड़ के पास तो पौधा भी इसका पूड़ रूप से उपयोग कर पाएगा तो इसी के लिए कहते हैं ड्रिफ सचाई या इसको दूसरे नाम से भी जाना जाता है टपकन सचाई के नाम से ओके टपकन सचाई इसलिए बोलता जाते हैं क्योंकि इस पर पीड़ के पौदे पर बूंद बूं हम बहुत जादा उपयोग करते हैं जल का तो इसमें क्या कर सकते हैं कि हम जो जल यूज करते हैं तो उसका यूज कर सकते हैं अब हम बोतों जल यूज करते हैं और डारेट बहा देते हैं लेकिन हम उसको क्या कर सकते हैं री साइकल भी कर सकते हैं अब हम री साइकल करेंगे तो पानी को हम पुना उप्योग कर पाएंगे यान कि री साइकल करके हम लोग क्या करेंगे उसका री यूज करेंगे अब जब हम री यूज करेंगे तो हमें नय पानी की ज़रूद नहीं बढ़ रही है तब हम इसे री यूज करेंगे और अगर हम इसको फिर से recycle कर सकते हैं तो हम फिर से इसका reuse कर सकते हैं तो क्या होगा देखिए यहाँ पर भी पानी की बचत हो लिए अब इस तरह से हम सबी तरह से हम बता सकते हैं कि हम पानी की बचत कहा कहा पर कैसे कैसे कर सकते हैं नमबर हम उपियोग उसका कम कर सकते हैं और नमबर दो क्या हो सकता है नमबर एक तो यह हो गया हम उसका उपियोग कम कर सकते हैं और आपको समझ में आगे कि हम उपियोग कैसे कैसे कम कर सकते हैं अब देखें की पॉइंट है इनको आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है दोस होगे त末 हम इसका यूज कर लेंगे तो यानकि हमें जो बाय बाटिर लेविल है जो हमें अंदर से पानी लिकाना है ओके कर सकते इसके अलाबamente कर सकते हैं कि अधिक से अधिक लगा सकते हैं तो वहाँ पर पानी होता है वह उसका सर्रक्षड होता है, इसके अलाब हम क्या कर सकते हैं, जो जल है दोस्तों, जो आल अबड़िये जल है, जिसका हम यूज नहीं कर सकते हैं, इसको भी यूज करने के लिए ऐसे टेकनोलोजी विक्सित करें, जिससे इसे भी हम सुद्ध करें और इसका भी यूज कर पाएं क्योंकि 97% से भी अधिक मात्रा में आल अबड़िये जल है, अगर हमने इसका यूज करना सीख लिया, इसको अगर हमने सुद्ध कर दिया तो हमें पानी की कभी भी कमी नहीं मैसूस होगी, और इसके अलाब हम क्या कर सकते हैं, ऐसी अधिक से अधिक जो मसीने हैं, जो बाट अधिक राफ भी लिखेंगे, तो आपके 5-6 पेस भर जाएंगे, अब डेली लाइफ में आप कैसे बाटर की सेविंग कर सकते हैं, तो इसके लिए बहुत सारे चीजे हो सकते हैं, आप कैसे कर सकते हैं, आप खुद भी बता सकते हैं, तो यह क्या हुआ एक एपरोच हुआ, नम्बर इक यूजच कम करेंगे, नम्बर दो आप बर्षा का जल का स्टॉरिज कर लेंगे, नम्बर त्रिन आप क्या कर सकते हैं, नम्बर चार क्या कर सकते विए डिखक लोग विखित करने को बोलेंगी, जिस से पानी की स 뉴스 क्यों बहुतंव हैं, इन यह सब टोपिक हैं उ आपके माक्स भी अच्छा हैंगे साथ में आपका जो आंसर होगा वो काफी खुबशूर लगेगा देखने में अब देखे किर्सी है इसके बैग्यानिक पदती है अब इस पर कम से कम आप तीन से चार पेस तो इसी पर लिख सकते हैं एग्रिकल्चर पर की हम बार्टर की सेव अब लगवक में 5-6 पेस लिख सकते हैं और अगर इन सब पर थोड़ा थोड़ा परग्राफ लिखेंगे तब भी पांचे पेस हो जाएगा तो इसी तरह से आपको पढ़ाई करनी है जिससे को भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली हो कि अब देखे यहां पर जो पस्व आजकल के जो नई जर्रेशन होगे साइद वो गिद्धों को जानती भी ना हो अब देखे जो गिद्ध हैं उनकी मिर्थु कैसे हुई यान कि वो इतनी बड़ी तादात में इंडिया में पाई जाते थे अब वो पूरे संसार से कैसे लुपत होगे क्यों लुपत होगे तो आप लोगों ने इसके बारे में अगर सुना होगों तो बहुत सारी ऐसी कानिया सुनी होगी कि कुछ लोगों ने देश के कुछ देस ऐसे थे जनोंने मसीनों के द्वारा एक बेब भेची और उससे सारे जो गिद्ध थे उनको अपने एदर एक्टरेक्ट कर लिया लेकिन जानबर को घंगे अब जानबर के अंदर कोई बीमारी है या फिर ऐसी कोई चीज है अगर वो इनको इनको इफेक्ट करेगी तो क्या करेंगे ए भी बीमार हो जाएंगे ना तो जब जो पसु होते थे वो बीमार होते थे उनके उपचार के लिए हम लोग काफी मातरा में एस्प्रीन और डिकलोफिनेक्स इस तरह की जो इबोप्रोफीन थे इस तरह की दबाईयों का हम इंजेक्शन का यूज करते थे और यह सारी थी यह सारी जब इस गिद्ध के अंदर जाती थी तो इसकी जो किड़नी होती थी किड़नी को एफेक्ट करती थी अब इक गिद्ध की किड़नी खराब होने लगी ओके समय के साथ बहुत जादा मातरा में जब इनकी किड़नी खराब होने लगी तो इन ने इस पर रोग लगा दी अब जो यह दबाईयां है इनका यूज कोई भी नहीं कर सकता है गवर्मेंट ने इसको बैन कर दिया है और इन दबाईयों को यूज क्यों किया जाता था जो भी पसु पसु होते थे उन्हें पीड़ा ना सक्यानी कि जो पीन किलर होती थी एक तरह काफी लंबी हो गई इसलिए मैं इसको यहां पर ही फिनिस करता हूं इसका आगे का जो पाट है और नेक्स वीडियो में आपको मिल जाएगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में इसक